Okay student, this is clip number three of week five computer architecture. अच्छा, हम बात कर रहे थे मेमोरी रेफरेंस इंस्ट्रक्शंस की और हमने देखा कि हमारे पास इंस्ट्रक्शंस कैसे एग्जीक्यूट होती हैं। एंड और ऐड को तो हमने देख लिया, अब हम ज़रा एलडीए पर आते हैं। अच्छा, एलडीए में होता क्या है कि हमारे पास एक वैल्यू पड़ी हुई है हमारे पास क्या मेमोरी में, और उस मेमोरी से वैल्यू हमने उठानी है, यानी ऑपरेंड की वैल्यू उठानी है और हमने कहाँ पर लोड करनी है, हमने एक्यूमुलेटर में लोड करनी है। तो हम देखते हैं कैसे होगा। मैं बार बार आपको बता रहा हूँ कि हर इंस्ट्रक्शन से पहले T one sorry T zero T one T two T three हो गए होंगे। T one T two fetch के लिए इस्तेमाल होती है, यानी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूशन साइकिल के फेच के लिए इस्तेमाल होती है। टी टू और टी थ्री हमारे पास डिकोड होती है, ठीक है। हमारे पास जो ऑपरेंड का एड्रेस होता है वो टी टू में हमें मिल जाता है, हमने लास्ट क्लिप में भी देख लिया है, ठीक है। तो हमारे पास ऑपरेंड का एड्रेस हमें टी टू में मिल गया, वो हमने वहाँ पर हम गए, मेमोरी में गए, उस एड्रेस की बेस पे जो भी वैल्यू पड़ी थी हमने डी आर में लोड की, और डी आर में लोड करने के बाद हमने क्या किया, हमने टी फोर एक्सपायर हो गया और टी फाइव में हम आए और हमारे पास ये वैल्यू डी आर की एक्यूमुलेटर रजिस्टर में आ गई। यानी हमने मेमोरी से एक ऑपरेंड को उठाया, अगर हमने उसे लोड करना है एक्यूमुलेटर रजिस्टर में तो उस इंस्ट्रक्शन को हम एल डी ए कहेंगे, और एल डी ए काम कैसे करता है इस तरह। यहाँ पर मैं आपको ये बता दूँ, इसे हम डी टू क्यों कह रहे हैं, क्योंकि हमारे पास इसका जो ऑप कोड है यानी ट्वेल्व, थर्टीन और फोर्टीन बिट है वो है ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक हो गया। तो on the basis of that हमारे पास ये डी टू हमारे पास डिकोडर को ऑन किया। इसके लिए अगर आप फिर भी आपकी कन्फ्यूजन है तो लास्ट लेक्चर की वीडियो देख लें, उसमें काफ़ी चीज़ें डिटेल में हमने एक्सप्लेन की हुई हैं। ओके, अच्छा, अब हमारे पास आ जाता है store to A C. Store to A C का मतलब है कि हमने हमारे पास एक वैल्यू पड़ी हुई है <clears throat> वो वैल्यू पड़ी हुई है एक्यूमुलेटर रजिस्टर में, और हमने वो वैल्यू उठानी है और हमने कहाँ पर लोड करनी है, हमने किसी मेमोरी लोकेशन पे करनी है। अगेन मैं बार बार कह रहा हूँ कि इस पर T zero, T one, T two, T three हो गया होगा और ए आर का एड्रेस हमें टी टू में मिल गया होगा कि कहाँ पर हमने इसको सेव करना है। आ, तो हमारे पास टी थ्री क्यों ऑन हो रहा है, डी थ्री इसलिए ऑन हो रहा है कि हमारे पास इसका ऑप कोड है ज़ीरो वन वन, ठीक है। तो डिकोडर में जब ज़ीरो वन वन आएगा यानी ट्वेल्व, थर्टीन और फोर्टीन बिट की जब ये वैल्यू होगी तो हमारे पास डिकोडर की आउटपुट जो होगा वो डी थ्री हो जाएगा। और टी थ्री तक हम पहुंच चुके हैं इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूशन साइकिल में, अब हम टी फोर में आएंगे, ठीक है। तो उसमें हम क्या करेंगे, इसी की जो भी वैल्यू होगी हम यहाँ पर लोड कर देंगे और हमारा सीक्वेंस काउंटर ज़ीरो हो जाएगा, हमारा काम ख़त्म। अब हम आते हैं बी यू एन यानी ब्रांच अनकंडीशनल में। ब्रांच अनकंडीशनल जो है बेसिकली उसमें ये होता है कि अभी आ, मैंने आप क्लिप नंबर वन में भी एक्सप्लेन किया, लेकिन दोबारा मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करता हूँ कि हमारे पास ये होता है <clears throat> कि हमारे पास हमारा जो पूरा का पूरा प्रोग्राम होता है हमारे पास मेमोरी में लोड होता है और वो कंसेक्टिव लाइंस में होता है, ठीक है। तो यानी हमारे पास हर इंस्ट्रक्शन का जो एड्रेस होता है वो यूनिक होता है और हम किसी भी एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पे जंप लगा सकते हैं, यानी हम किसी एक इंस्ट्रक्शन दूसरी इंस्ट्रक्शन पे जंप लगा सकते हैं अगर हमें उसका एड्रेस मिला हो। तो हमारे पास जो ये शुरू की चार इंस्ट्रक्शंस थी ये आ, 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 क्या था, मैनिपुलेशन थी, प्रोसेसिंग की इंस्ट्रक्शंस थी, और ये जो हमारे पास तीन इंस्ट्रक्शंस हैं ये प्रोग्राम कंट्रोल इंस्ट्रक्शंस हैं, ठीक है, कि हमारे पास प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन क्या होगी।
तो अगर हमने जिस इंस्ट्रक्शन पे जंप लगानी होगी उसका अगर हमारे पास एड्रेस गिवन है तो वो हम कहाँ दे देंगे, पीसी में दे देंगे। तो अब हमारे पास जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन होगी वो कंसेक्टिव इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट नहीं होगी, बल्कि जिस एड्रेस पे हमने हमने जाना है वो इंस्ट्रक्शन पे हम चले जाएंगे, ठीक है, और वो एग्जीक्यूट होगी। क्योंकि आपको थोड़ा सा मैं यहाँ पर याद दिला दूँ, इस डायग्राम पे हम दोबारा आ गए। हम टी वन में क्या करते थे, प्रोग्राम काउंटर हमारे पास प्लस वन हो जाता है। प्लस वन होने का मतलब है कि अगर मेरे पास इंस्ट्रक्शन नंबर वन एग्जीक्यूट हुई है, उसके बाद मेरे पास इंस्ट्रक्शन नंबर टू एग्जीक्यूट होगी, उसके बाद इंस्ट्रक्शन नंबर थ्री होगी, क्योंकि हम हर हम हर साइकिल में, हम हर इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूशन साइकिल में हम प्लस वन करते जा रहे हैं, यानी हम वन के बाद टू और टू के बाद थ्री की बात कर रहे हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास जो इंस्ट्रक्शंस की एग्जीक्यूशन होती है वो इन लाइन होती है, सीक्वेंशियल होती है। अच्छा, आ, <clears throat> लेकिन अगर हमने जंप लगानी है तो हमें एक एड्रेस देना होगा और हम पीसी में चले जाएंगे। यानी अब हम टू के बाद अगर मैंने लाइन नंबर टेन पे जंप लगानी है तो ये लाइन नंबर टेन का एड्रेस कहाँ पर होगा, ए आर में होगा, और मैं यहाँ से जंप लगाऊंगा पीसी में। ठीक हो गया। और हमारे पास इस तरह इंस्ट्रक्शन ये एग्जीक्यूट हो जाएगी और हमारे पास सीक्वेंस काउंटर अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हमारे पास ज़ीरो हो जाएगा, यानी अब हम नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन की तैयारी करेंगे। अब यहाँ पर हम बात करेंगे बी एस ए की, branch and save return address. B S A को समझने के लिए थोड़ा सा हम यहाँ पर एक फिगर यहाँ पर प्रेजेंट किया गया है और इसको समझना बड़ा आसान हो जाएगा। यहाँ पर बी एस ए में होता बेसिकली क्या है कि हम एक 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 सब प्रोग्राम से दूसरे सब प्रोग्राम पे जंप लगाते हैं। अच्छा, यहाँ पर आ, हम सब प्रोग्राम को फंक्शन भी कह सकते हैं, हम सब प्रोग्राम को प्रोसीजर्स भी कह सकते हैं, हम उसे सब रूटीन भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर हमने कुछ यहाँ पर एक एग्जांपल दी है, उसको हम ज़रा समझते हैं कि हमारे पास लाइन नंबर ट्वेंटी पर, ये हमारे पास लाइन नंबर ट्वेंटी है, यानी ये हमारे पास क्या है, बेसिकली एड्रेस है, लाइन नंबर ट्वेंटी है, ट्वेंटी वन है, और ये चलते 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 हम लोग काफ़ी आगे चले गए, one thirty five, thirty six and so on. ठीक हो गया। तो लाइन नंबर ट्वेंटी का जिसका एड्रेस है इंस्ट्रक्शन का, उसमें हमने क्या किया है, B S A one thirty five, यानी हमने जंप लगानी है लाइन नंबर थर्टी फाइव पर। अच्छा, तो ये हमारे पास लाइन नंबर 135 पे एक सब रूटीन है, यानी एक नया फंक्शन है जिसमें हमने कॉल करना है। जब हमारे पास पीसी में लाइन नंबर 20 का एड्रेस होगा तो हमारे पास जब बी एस ए आएगा 135, तो हमारे पास जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो हमारे पास बेसिकली, जैसे अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा था कि हमारा जो प्रोग्राम काउंटर होता है वो प्लस वन कर लेता है, यानी अब जब ये लाइन एग्जीक्यूट होती होगी तो हमारे पास पीसी ने अपने आप को अपडेट करके क्या कर लिया, लाइन नंबर ट्वेंटी वन का हमारे पास पीसी में एड्रेस आ गया। लेकिन आ, होगा ये कि हम इस एड्रेस को सेव कर लेंगे, ठीक है, सेव कर लेंगे। जैसे आपको यहाँ पर ऊपर नज़र भी आ रहा है कि हमने पीसी का एड्रेस किसी ख़ास मेमोरी लोकेशन पे हमने सेव कर लिया, और हम जंप लगा देंगे <clears throat> किस एड्रेस पर, 135 पर, ठीक है, क्योंकि ये ए आर में ये एड्रेस है, ठीक है। अब आपको पता है कि हमारे पास मोस्टली जैसे हम अगर आपको मैं असेंबली की एग्जांपल दूँ तो वो तो हमारे पास क्या होता है, गो टू होता है ना, गो टू लेबल पर होता है, तो उसमें हम <clears throat> लेबल से तो हम इंस्ट्रक्शन की एग्जीक्यूशन स्टार्ट नहीं करते, उस नेक्स्ट लाइन से करते हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पर क्या कर दिया, प्लस वन कर दिया, ठीक है। तो हम लेबल की तो कोई मतलब ऐसा उसकी वैल्यू नहीं होती, यानी एज इंस्ट्रक्शन तो वो ट्रीट नहीं होता, एज अ लेबल ट्रीट होता है। तो हम यहाँ पर एग्जीक्यूशन करेंगे लाइन नंबर वन थर्टी सिक्स से। सो that is why हमने यहाँ पर पीसी में प्लस वन किया। और ये ए आर क्या है हमारे पास, ये हमारे पास लाइन नंबर 135 जो था ये हमारे पास ए आर में था, यानी जैसे आपको यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, हमने इसमें प्लस वन किया तो हम यहाँ से एग्जीक्यूशन को स्टार्ट करेंगे। ये सब रूटीन जिसे आप सब प्रोग्राम भी कह सकते हैं, इसको आप फंक्शन भी कह सकते हैं, आप इसको प्रोसीजर भी कह सकते हैं। अच्छा, जब ये सारी की सारी आपके पास क्या हो जाएगी, इंस्ट्रक्शन की एग्जीक्यूशन हो जाएगी, ठीक है। तो जब हमारे पास एग्जीक्यूशन हो जाएगी तो अब हमारे पास पीसी में लाइन नंबर 21 नहीं आएगा, हमारे पास पीसी में क्या आ जाएगा, लाइन नंबर 135। ये ये वाला डायग्राम जो है ये इस चीज़ का डायग्राम है, ये वाला डायग्राम इस चीज़ का है। तो अब हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पर लाइन नंबर 35 का हो जाएगा। तो हमने यहाँ पर रिटर्न एड्रेस भी किसी एक मेमोरी लोकेशन पे सेव कर दिया, ठीक है, वो जो भी होगा हम देख लेंगे। लेकिन ये वाला एड्रेस आपको बता रहे हैं कि अब प्रोग्राम काउंटर की जो वैल्यू है वो हमारे पास 136 आ गई है और हम यहाँ से इंस्ट्रक्शन की इस प्रोसीजर की करेंगे। लेकिन यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि हमने रिटर्न एड्रेस को क्या कर लिया है, सेव कर लिया है। अच्छा, तो ये हम कैसे काम करेंगे, ये भी हम स्टेप बाय स्टेप काम करेंगे, ठीक हो गया। टी थ्री तक तो हमारे पास इंस्ट्रक्शन की टाइप डिटरमिन हो गई है, फेच भी हो गई, इंस्ट्रक्शन की टाइप डिटरमिन हो गई है। टी फोर पर हम आए, डी फाइव इसके ऑप कोड की वजह से आया, प्रोग्राम काउंटर हमने रिटर्न एड्रेस सेव किया और यहाँ पर थोड़ी सी ये गलती हुई है, इसको आप ज़रा देख लें, बल्कि ठीक है, ये ए आर में प्लस वन करेंगे और ए, वो वाली वैल्यू हमारे पास कहाँ पर आ जाएगी, ए आर में। जैसे हमारे पास यहाँ पर क्या था, वन थर्टी फाइव था, तो उसमें हम प्लस वन करेंगे, हमारे पास क्या आ जाएगा, वन थर्टी सिक्स। और फिर हमारे पास जब ये काम हो जाएगा तो टी फाइव में हम उसकी क्या करेंगे, वन थर्टी सिक्स को हम कहाँ पर डाल देंगे, प्रोग्राम काउंटर में, यानी हम यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक हो गया। और फिर जब ये काम ख़त्म हो जाएगा तो हमारे पास इंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाएगी और हमारे पास सीक्वेंस काउंटर क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। अच्छा, इंक्रीमेंट एंड स्किप ज़ीरो को हम अभी थोड़ी देर पहले भी हम क्लिप नंबर टू में भी डिस्कस कर चुके हैं, क्लिप नंबर वन में भी हमने देखा, हमने लास्ट लेक्चर में भी देखा था। इसमें होता ये है कि हमारे पास जो काउंटिंग है, हमने काउंटिंग करनी है और हमने हर काउंटिंग के बाद क्या करना है, चेक करना है क्या हमारे पास ज़ीरो तो नहीं आया। अगर ज़ीरो आ गया है तो हमने लूप को ब्रेक कर देना है, वरना हमने वही चीज़ रिपीट करनी है। अच्छा, हम यहाँ पर कह रहे हैं हमारे पास मेमोरी लोकेशन पे टी टू पर हमें ये ऑपरेंट मिल गया, ठीक है, आ, उसको हमने डी आर में डाला, हमने उसमें वैल्यू प्लस की, ये वही नेगेटिव साइन वाला कॉन्सेप्ट है तो इसको मैं दोबारा रिपीट नहीं कर रहा। अच्छा, हमने प्लस वन किया और हमने वैल्यू को अपडेट कर दिया किसमें, डी आर में। और फिर हमने देखा कि हमने डी आर को उसी मेमोरी लोकेशन, इसी मेमोरी लोकेशन पे सेव कर दिया। और फिर हमने चेक किया कि कहीं हमारे पास डी आर की वैल्यू ज़ीरो तो नहीं है। अगर ज़ीरो है तो फिर ये हो जाए, वरना फिर ये सारा प्रोसीजर दोबारा रिपीट होगा। ठीक हो गया। तो हमारे पास increment and skip if skip if zero हमारे पास कुछ इस तरह काम करता है। और ये हमारे पास इस बेसिक जो कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन है, जिस प्रोसेसर को हम डिस्कस कर रहे हैं चैप्टर नंबर फाइव में, उसकी सबसे लेंथी इंस्ट्रक्शन है। और ये हमारे पास टी फोर पे हुआ टी फाइव पे हुआ टी सिक्स इसमें अगर आप देखें बाकी तमाम इंस्ट्रक्शंस जो हैं, वो हमारे पास कहाँ पर एंड हो रही हैं? टी फाइव पे एंड हो रही हैं। तो यहाँ पर हम अपने CLIP NO 3 को हम यहाँ पर एंड करेंगे और हम CLIP NO 4 में रजिस्टर रेफरेंस इंस्ट्रक्शन को देखेंगे। ठीक हो गया, thank you.